Hello everyone, आप सभी का एक नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके Redmi 9 Power device के लिए इंडिया में कब तक देखने को मिलेगा MIUI 12.5 और Android 11 update. तो अगर आप लोग Redmi 9 Power device को यूज करते हैं तो पूरा वीडियो एंड तक देखते रहना। साथ में चैनल पर पहली बार है और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में जो बगल का बेल आइकन है उसे ऑल पर कर दीजिए ताकि आप लोगों को इसी तरह की जो वीडियो सबसे पहले देखने को मिल सके। सो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपकी Redmi 9 Power device के लिए अभी इंडिया में MIUI 12 और Android 10 रन कर रहा है। उसके बाद में आपके डिवाइस में ग्लोबल में जो वर्जन देखने को मिलता है लेटेस्ट वाला 12.0.16.0 का देखने को मिलता है, जो कि अभी रिसेंटली में ही रिलीज़ किए गए। तो ऐसे में ग्लोबल वाला जो अपडेट है वो इंडिया में देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि Redmi 9 Power device के लिए अब जो अपडेट आने वाला है वो MIUI 12.5 का ही देखने को मिलेगा, जिसमें आप लोगों को MIUI 12.5 और Android 11 update दोनों देखने को मिल जाएंगे। तो आपके Redmi 9 Power device के लिए भी अभी जो नया अपडेट रिसेंटली में आया था, तो वो अपडेट आने के बाद में आप लोगों को अक्टूबर के मिड तक देखने को मिल सकता है अपडेट MIUI 12.5 और Android 11 का। और अक्टूबर के मिड तक अगर देखने को नहीं मिलता है अपडेट तो आप लोगों को अक्टूबर के लास्ट वाले वीक में देखने को मिल जाएगा 100%, क्योंकि Xiaomi ने बोला है कि हम आपके Redmi 9 Power device के लिए जो अपडेट है MIUI 12.5 का और Android 11 को आप लोगों को अक्टूबर में ही प्रोवाइड कराएंगे। तो गाइस अगर आप लोग Redmi 9 Power device को यूज करते हैं तो आप लोग अक्टूबर तक का वेट कर लीजिए, उसके बाद में आपके डिवाइस में जो अपडेट है वो देखने को मिल जाएगा। सो गाइस अगर आप लोग Redmi 9 Power device को यूज करते हैं और जैसे MIUI 12.5 और Android 11 official update India में आपके Redmi 9 Power device के लिए रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो जाता है, तो उसका सबसे पहले इन्फॉर्मेशन साथ में सबसे पहले OTA link पाना चाहते हैं तो आप लोग हमारे Telegram channel technicalshivamji को ज्वाइन कर लीजिए। उसका जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर वह लिंक ओपन नहीं हो रहा तो आप लोगों को सिंपली टेलीग्राम पर Technical Shivam Ji सर्च कर लेना है, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं। आप लोगों को ज्वाइन कर लेना था कि आप लोगों को सबसे पहले इन्फॉर्मेशन साथ में OTA link मिल सके। तो गाइस फाइनली यही था आज की इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जो लोग Redmi 9 Power device को यूज करते हैं। साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे वीडियो देखने के लिए। तो मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।